Good morning friend, GIBON EDUCATION ADDA में आपका स्वागत है। दोस्तों मैंने इससे पहले reasoning का क्लास स्टार्ट किया था और आज पार्ट फोर स्टार्ट करने जा रहा हूँ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना हो सके अपने दोस्तों तक शेयर करें। ठीक है दोस्तों, आइए हम बढ़ते हैं पार्ट फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर वन, जैसे दोस्तों ये फिगर हमारे सामने है, मैंने इसे बताया था कि आप किस तरह से इसे काउंट कर सकते हैं, नंबरिंग करके काउंट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने मेरा पिछला क्लास नहीं देखा है तो आई बटन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, आइए मैं फिर से बताता हूँ। One two three four five six seven eight. दोस्तों एट जो ट्रायंगल है हमारे हमें दिख रहा है दोस्तों। उसके बाद हम काउंट करते हैं इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, इस पॉइंट, आठ और एक नौ। ठीक है, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, इस पॉइंट, नौ और एक दस, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, इस पॉइंट, दस और एक ग्यारह, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, इस पॉइंट, ग्यारह और एक बारह। ठीक है दोस्तों, हमें यहाँ बारह ट्रायंगल मिला। ठीक है, उसके बाद हम काउंट करते हैं बारह और एक तेरह, इन दोनों ट्रायंगल को मिलाएंगे तो तेरह होगा, इन दोनों को मिलाएंगे चौदह होगा, इन दोनों को मिलाएंगे पंद्रह होगा, और जब हम इन दोनों को मिलाएंगे तो सोलह होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, हमारे पास इस फिगर में हमारे पास सोलह ट्रायंगल है। क्या दोस्तों हमारा फिगर सिर्फ ऐसे ही आएगा? नहीं दोस्तों, अगर हम इस फिगर में ये लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ये लाइन ड्रॉ कर देते हैं, तो दोस्तों अब हमें इस फिगर में जो ट्रायंगलों की संख्या है कितनी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, हमने जब बाहर वाले ट्रायंगल में काउंट किया तो हमें सोलह मिला, तो क्या दोस्तों हमें इस ट्रायंगल में भी सोलह नहीं मिलेगा? दोस्तों ये बड़ा ट्रायंगल है और एक छोटा ट्रायंगल है। जब दोस्तों इस ट्रायंगल में हमारा सोलह हमने ट्रायंगल काउंट किया और इस ट्रायंगल में भी तो हमारा सोलह ही होगा दोस्तों, यानी कि हम सोलह को कर सकते हैं टू, क्योंकि दोस्तों ये जो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल है वो दो रेक्टेंगलों में बांट दिया गया है। पहले एक रेक्टेंगल था, अभी दो रेक्टेंगल में बांट दिया गया है, और ट्रायंगलों की संख्या जो है हमारा इसमें आठ और इसमें आठ, यानी कि सोलह प्लस सोलह हम लोग का बत्तीस, यानी कि जब हम दो इससे भाग में बांट देते हैं तो क्या हम सोलह को दो से गुना नहीं कर सकते हैं? एकदम कर सकते हो, सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि हमारा इन ये जो फिगर है उसमें हमारा ट्रायंगलों की संख्या जो है वो हमारा बत्तीस है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट आते हैं, अगर हम बोल दिया जाए कि ये दो फिगर है, पहला राइट एंगल दूसरा राइट एंगल, क्या हम इसमें जब तीसरा राइट एंगल ऐड करेंगे तो दोस्तों हमारा जो चतुर्भुजों की संख्या है वो कितनी हुई? हमारा एक दो तीन, हमारा तीन चतुर्भुज हुआ, यानी कि तीन हमारा राइट एंगल हुआ। और इसमें ट्रायंगलों की संख्या क्या है दोस्तों? इससे पहले दो ट्रायंगल था तो हमने सोलह को दो से गुना किया, अब सोलह रेक्टेंगल ट्रायंगल है उसमें और सोलह त्रिभुज है और उसमें हमारा जो चतुर्भुजों की संख्या है वो कितनी है? तो एक दिख रहा, दो दिख रहा, तीन दिख रहा, यानी कि इंटू थ्री सोलह तीन अड़तालीस। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये फिगर को काउंट करने का सबसे इजी तरीका है और अगर आप इस प्रोसेस को सीख जाते हो तो एग्जामिनेशन सेंटर में आपको किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं होगा और आपके टाइम की बचत होगी दोस्तों। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू, फिगर दोस्तों हमारे सामने है। दोस्तों ये फिगर, फिगर इस तरह से है, इसमें हम, हमें त्रिभुजों की संख्या या ट्रायंगलों की संख्या बतानी है। दोस्तों क्या हमारा ये फिगर हमारा कुछ जाना पहचाना नहीं है? क्या दोस्तों हमारा ये जो नीचे वाला फिगर है और ये फिगर सेम नहीं है? तो हमने क्या काउंट किया था दोस्तों? दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि हम, हमने काउंट किया था इसमें सोलह ट्रायंगल। तो दोस्तों हमने यहाँ इस ट्रायंगल में, ये इस चतुर्भुज में हमें ट्रायंगलों की संख्या सोलह है। आइए काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight. ठीक है दोस्तों, इसमें हमारा टोटल जो त्रिभुजों की संख्या है वो हमारा सोलह है। और इससे पहले मैंने सबसे reasoning का सबसे पहले क्लास में बताया था दोस्तों, जब हमें इस तरह से कोई फिगर मिलता है वन टू, इन दोनों को हम ऐड करते हैं, वन प्लस टू हमारा थ्री, यानी कि इस इस जो ड्राइंग है, ये जो फिगर है, उसमें त्रिभुजों की संख्या हमारा तीन है। तो जब हम, हमारे पास इसमें सोलह है प्लस थ्री, इसमें थ्री है दोस्तों, ठीक है, प्लस अब दोनों, अब दोस्तों हमने ये दोनों फिगर को ऐड कर दिया है। तो हमारा जब हम दो फिगर को ऐड करते हैं उसमें ट्रायंगलों की संख्या बढ़ जाती है दोस्तों। आइए देखते हैं, इन दोनों ट्रायंगल में हमने अलग-अलग देखा कि 16 प्लस तीन हमारे प्लस ट्रायंगलों की संख्या है। अब देखते हैं ट्रायंगलों की संख्या क्या क्या है। क्या दोस्तों हम दो और एक को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल नहीं बनेगा? एक और आठ को मिलाएंगे तो हमारा एक ट्रायंगल नहीं बनेगा। प्लस टू, हमने जब ये दोनों फिगर को ऐड किया तो हमें ट्रायंगलों की संख्या मिली 16 प्लस थ्री प्लस टू, यानी कि 21 आंसर। ठीक है दोस्तों, यानी कि हम जब इन दोनों त्रिभुज को या इस दोनों फिगर को ऐड करेंगे तो हमारे पास जो ट्रायंगलों की संख्या है वो हमारा 21 होगा दोस्तों। ठीक है, आइए दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों फिगर हमारे सामने है। तो दोस्तों इससे पहले जो मैंने क्वेश्चन बताया था उसमें ट्रायंगलों की संख्या हमारा 21 था, यानी कि हमारा फिगर कुछ इस तरह से था, हमारा फिगर कुछ इस तरह से था दोस्तों। तो हमने जब इसे काउंट किया था तो हमारा 21 आया था दोस्तों। ठीक है, अब हमने इस फिगर में दो ट्रायंगल ऐड कर दिया है, ये और ये। ठीक है, तो दोस्तों जब हम इन दोनों को हटा देते हैं तो हम हमारा पास जो ट्रायंगलों की संख्या है 21 है दोस्तों। ठीक है, अब इन दोनों के ऐड हो जाने के बाद जो ट्रायंगलों की संख्या है वो हमारा बढ़ जाती है दोस्तों। ठीक है, आइए काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight one two, यानी कि दोस्तों इस भाग में हमारा ट्रायंगलों की संख्या 21 है दोस्तों। ठीक है, अब हम काउंट करते हैं, इसे वन और इसे टू ले लेते हैं। ठीक है, ठीक है, हमारा 21 आया दोस्तों, हमारा इस इस ट्रायंगल में हमारा 21 आया दोस्तों। तो उसके बाद जब हम इन दोनों को ऐड करते हैं प्लस टू, ठीक है, प्लस टू हुआ दोस्तों। अब हम काउंट करते हैं दोस्तों, सात और एक को मिलाने के बाद भी तो एक ट्रायंगल होगा दोस्तों, इक्कीस प्लस टू, ठीक है, और यहाँ दो और दो को जब मिलाने के बाद भी तो हमारा एक ट्रायंगल बनेगा दोस्तों, प्लस टू, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों, क्या हमारा ये पॉइंट, इस पॉइंट, इस पॉइंट हमारा एक ट्रायंगल बन रहा है, एकदम बन रहा है दोस्तों। फिर हम देखते हैं ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट एक ट्रायंगल बन रहा है दोस्तों हमारा प्लस टू, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों हमारा ये जो एक बड़ा ट्रायंगल बन रहा है वो भी तो एक है, यानी कि प्लस वन, ठीक है। अब दोस्तों हम इन दोनों को, इन सबों को जोड़ते हैं, छः सात, यानी कि अट्ठाईस ट्रायंगल हमारा टोटल बन रहा है दोस्तों। दोस्तों ये जो फिगर है उसमें टोटल जो ट्रायंगलों की संख्या है दोस्तों अट्ठाईस है। आई होप किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा फिगर यहाँ हमारे सामने है, आइए हम इसे काउंट करते हैं। वन टू थ्री और ये एक फोर, ठीक है, फोर हमारे सामने है दोस्तों। फोर प्लस ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, हमारा एक ट्रायंगल और बन रहा है दोस्तों, फोर प्लस वन फाइव, यानी कि हमारा ट्रायंगलों की संख्या हमारा जो इस फिगर में है ट्रायंगलों की संख्या हमारा फाइव है दोस्तों। आई होप किसी को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों फिगर हमारे सामने है, आइए हम इसे काउंट करते हैं। One two three, one two three और ये फोर। दोस्तों हमारा थ्री प्लस फोर, चार तीन सात, एक पॉइंट, दो पॉइंट और एक तीन पॉइंट, सात और एक आठ, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, आठ और एक नौ, और ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, नौ और एक दस, यानी कि हमारा त्रिभुजों की संख्या दोस्तों हमारा यहाँ पे टेन है। हमारे इस फिगर में त्रिभुजों की संख्या टेन है दोस्तों, ठीक है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों फिगर हमारे सामने है, हमें ट्रायंगल की संख्या बतानी है। आइए हम काउंट करते हैं। One two one two one two, ठीक है दोस्तों, three plus three plus three, ठीक है दोस्तों, यहाँ नौ ट्रायंगल हुआ दोस्तों। अब हम काउंट करते हैं, नौ, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, नौ और एक दस, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, हमारा दस और एक ग्यारह, यानी कि प्लस टू, नौ दस ग्यारह, यानी कि हमारा ट्रायंगलों की संख्या यहाँ पर कितनी हुई दोस्तों, ग्यारह, ठीक है दोस्तों। आई होप कि इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। जब मैंने फर्स्ट क्लास में बताया था दोस्तों, तो इस ट्रायंगल के बारे में बताया था वन टू, ठीक है। अब जब हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो हमारा थ्री आता है दोस्तों। क्या दोस्तों ऊपर वाला, साइड वाला और ये साइड हमारा सेम नहीं है, ठीक है दोस्तों। इसे मैंने फर्स्ट क्लास में बताया था, तो इसी तरह से मैंने काउंट किया दोस्तों। मैंने रूल में किसी भी तरह का चेंजेस नहीं किया है दोस्तों। जो मैंने फर्स्ट ट्रायंगल को काउंट करना बताया था वही इस ट्रायंगल में बता रहा हूँ दोस्तों, बस थोड़ा सा ये जो फिगर है वो मॉडिफाई कर दिया गया है, ठीक है। आई होप दोस्तों किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है दोस्तों। फिगर हमारे सामने है, आइए हम इसे काउंट करते हैं। One two one two one two, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हमारा तीन है दोस्तों, यहाँ पे हमारा तीन है, यहाँ पे हमारा तीन है, यानी कि नौ ट्रायंगल है दोस्तों हमारा पास, ठीक है। अभी फिर काउंट करते हैं, वन टू थ्री और एक फोर, ठीक है, नौ प्लस फोर, ठीक है। उसके बाद हम काउंट करते हैं दोस्तों, ये बड़ा वाला ट्रायंगल प्लस वन, फिर ये तीनों पॉइंट को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल बनेगा, यानी कि प्लस टू, नौ चार तेरह चौदह पंद्रह, यानी कि दोस्तों हमारा जो यहाँ पे ट्रायंगलों की संख्या है वो पंद्रह है दोस्तों। आई होप दोस्तों इस reasoning class से किसी को भी दिक्कत नहीं हुआ होगा दोस्तों। अगर आ, मेरे पहले वीडियो को देखना है, यानी कि इससे पहले वीडियो सबको देखना है, तो आई बटन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां जाके देख सकते हैं दोस्तों। और जितना हो सके मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इससे जुड़ी हुई कुछ बातों की जानकारी के लिए कमेंट करें और जितना हो सके अपने दोस्तों पर शेयर करें दोस्तों, ठीक है। Thank you.